अच्छा जी अभी हम बात कर रहे थे किसी की डेद के एफेक्स कैसे आते हैं उनके लबबंस पे अभी वो बात हमारी आदी पौनी बीच में ही है वो हम definitely continue करेंगे लेकिन अब हम बात करने वाले हैं हकूक बात पे जो क्या आज का हमारा topic है हकूक बात क्या चीज है और किसना हर इनसान को एक तो सबसे पहले इसके बारे पता होना चाहिए अपने हक के बारे में पता होना चाहिए usually we end up knowing our hakuk only और हम लोग हमारे फराइस जो होते हैं पता भी होते तो नहीं कर रहे होते फराइस कभी-कभी हम लोग कहते हैं कई पैक पे डाल देते हैं कि जी वो देखा जाएगा हो जाएगा यह हो जाएगा तो यह सब चीजें क्यों important होती है एक balanced life के लिए इस पे बात करें हमारे पास है जी मुफ्ती मसूद अमेट साव असलामने की सा वालेकम कैसे हैं अलहम देल्ला बिकल शीक्ता अजा सबसे पहले आपसे पोल का सवाल फिर हम इस बारें बात करते हमारा पोल का सवाल है क्या ऐसी जिन्दगी गुजारने के बाद अगर आपको option दिया जाए तो क्यों क्यों आपको पूछेंगे अब इस वक्त जो हाला अब नदर आ रहे हैं तो पहले से ज्यादा struggle की भी जरूरत हो कि और इंसान खामखा आपने आपको struggle में क्यों डाले खामखा आपको पूरी life मिल रहे है दुबारा से कुछ अचीफ करने के लिए तो खामखा तो नहीं होगा जो चीज मेरे खाल में शायद possible नहीं है possibility नहीं है it's just a situation possibility तो definitely खुदा नहीं possibility नहीं दी तो आपके तरह सकते है possibility तो नहीं है but just a situation एक मिन किल मैं सोचू कि मेरी जैसी जिंदगी है इसके वाद मुझे और जिंदगी चाहिए नहीं you know अगर मुझे और जिंदगी दे रहे हैं तो मजे पिछली जिनदगी की जो चीजे वह माफ करके अगली जिंदगी आखरत की जिंदगी और अच्छी हो जाए जब हम के पीदा होते हैं दुनिया को कुछ नहीं पता हूंट अब आपको सब कुछ पता है क्यों दुनिया में यह भी हो रहा है यह यह technology है वह सारी knowledge के साथ आपको एक नई life मिल रही है यह वह एलिजी को फंचे के रिखें going also अबहुम आफ्कार चजए के लिखें बात करेंगे उसका कैसे हुएंगे जिस मातें ही मुझा करने पहसा क्या है जिस माशरे में हम रहते हैं उस माशरे में हमारे जितने भी फराइज है हॉदों वो दूसरों के सद्गो body हमारे फराइज दूसरों के हखुग है ठीक है? और जो दूसरा के स्अखर हमारे ह Крас clothing करिया हैen Rocky Krasna hmm इसको मुखी गश्चाBолियू पर मुख्तुली पेराय में बेयां किया कहीं डिरेक्ट हुकुम दिया और कहीं पिशली कौमों की कोई मिसाल दी जैसे किसी भी इनसान की शोहरत को नुखसान पहुचाना उसकी बैकबाइटिंग करना यह चीजें जब मना की गई जहां पर तो कहीं पर तो यह कहा गया कि एक दुसरे का जिकर किसी की गहर करते तो इसको बुरा लगता यह है गईबत कि सची बात हो लेकिन अगर सामने करने में बुरी लग रही हो और उसके पीट पीछे वही बात की जाए तो यह बैक बाइटिंग कहलाती है अगर बात गलत हो तो वह बहतान है तो बहुत ही खतरनात बात है और कहीं यह कहा कि आधर बात करो सीधी सची और साफ सी बात करो अगर तुम ऐसा करोगे तो आल्लह तो अमारे आमाल की और तमारे अखलाग की इसलाह कर देगा और जो लार और इसके रसूल की इताइत करेंगा वही कामयाबी आजिगा यह मैं सुरह आहजाब के आखरी रुकू की पहली तीन का तर्जुमा बता लूग तो यह है हुकुक अले बाद अब हमारे हाँ जहां हम रह रह रहे हैं जो हमारा मौशरा है अगर यहां पर देखा जाए तो इस वक्त के सिच्वेशन आप देख लीजिए सड़क पर हर शखस को जल्दी है कोई किसी को रास्ता देने के लिए तैयार रही है कहीं भी नहीं है उसका कोई उसमें यह तो होना चाहिए कि आफिस टाइम पर खुले हैं तकरीबा टाइम पर खतम हो लोग वक्त पर घर पहुंचें यह चीज भी नहीं हो तो इसकी वज़ए यह हर आदमी अपना हक लेने के लिए तो तैयार है लेकिन अपने फराइ अब लुकूर ह नहीं एतनी एतनी अफरा तफरी ती पहले लोगों और फराइस के दा करने की फिकर होती हैं अब human rights का नारा लगा कर हमने लोगों को हुकुक लेने वाला तो बना दिया, फराइज अदा करने वाला नहीं बना दिया और हुदू सुल्दा अले सेलम ने सहाब कराम को जो तर्बियत दी थी, वो फराइज अदा करने की तर्बियत थी देखें नो वो वाकिया है के एक आदमी ने पानी मांगा तो दूसी तरफ से आवाज आगे बर हर इंसान को पराइस पता हूँ तो दूसरे के हकुक ऑलिडी पूरे हो जाएंगे, पराइस बस बता हूँ अपने हाँ राज चलते किसी इनसान के हकुक इन इस तरह के हकुक में और गरीबों के हकुक इस तरह हम जवाइड करते हैं कोई और डिविशन भी है इसमें जी हाँ यह यह तमाम चीज़ है रास्ते में हमें कोई हमसफर मिल लियाता है उसके हुकुक भी खुरान ने बयान किया अच्छा इसी तरह हम जहां काम कर रहें बिजनस कर रहें हमारे उस बिजनस का क्या हक है हमारे बिजनस पार्टनर के हकुक हमारे साथ वरकिंग कॉलीग के हकुक बिजनस पार्टनर के लावा खुद बिजनस के भी कुछ हुक है जैसे कहा गया है कि तुम जो खेती बाड़ी कर रह तो तो उसकी अदाइगी जैसे जाकात की अदाइगी हो गई और आपके साथ काम करने वाले लोगों को सिर्फ यह चीज नहीं होती है कि हम सिर्फ उन्हें तन्खा दे दें हमारा अच्छा रवया उनके साथ हुसने सुलूग यह सारी चीजें काउंट करती है किसी भी बिजनिस को स्टैबल करने के लिए यही चीजें कुरान ने भी बयान की अच्छा सब्सक्राइब करते हैं कॉले जी हमारे पास अलेपोर चैन करते हैं असलाम लेकुम असलाम अलाइकुम यह से साफ गर हेल्दी मॉर्णें विल्कुल फीक टाक आप कैसे तारिख करुआ और जिन साफ न बहुत कम तारिख करिये जितनी मैं करना लाइब प्लीज तारिफ नहीं करें तारिफ लेनी जाती है और आप अप्से बड़ी बात जो आपने फर्क है ना एक आम प्रोगाम पेश करती है और आप उसके इंटर्नल भी दर्ख को महसूस करती है जो इस्लाम का बहुत लेगा, NO, कि एक नalay reduces नहीं करें, रहे है बिल्कुल, बिल्कुल शो लोग मायूसी की बाप अच्या दूसरी सिंदगी मिले एक साथ तो फिर किस तरह के सरगमस्तांसिस ऐसी जैसे आपको भी मिली भी है सरकमस्टांसिस कुछ भी हो अल्ला की जार्थ से ना उमीद होना कुफर है देखे गमल का फूल है किचा में खिलता, कितना खुर्सूरत फूल है तो वहाँ भी खिल सकता है खुद्रत में पहाडों पे, कैसे कैसी जगाओं पे जहां कुछ भी नहीं है, कोई बारिश नहीं होती कोई पानी के इंतजामनी, वहाँ भी दरफ को उगा दिया है अगर हम, जिंदगी हमारी अल्लाद आने दी ऐसी है कि यह जिंदगी ऐसी है कि तुम्हें कांटों से बच के निकलना है अगर हमने कांटों की परवा करने के और रुप गए तो हमारी जिंदगी का फाइदा ही क्या है और जिंदगी है आखिरत का सामान कमाने की अच्छा, दूसरा मुष्टी साथ बैठें, उनसे इतना से मर्स करूँगा कि हुकुकुल इबाद के बारे में मैं तो सिस एक छोटी सी बात करूँगा कि हमारा इमान और मधब जो है जो नमाज, रोजा, हाज, जकात, ये जाती पहले और ये सिर्फ दस फीसद हिस्ता हैं मधब के और इमान के नुए फीसद बिल्कुल अलग है जिसके बारे में हमें नहीं बताया जाता और इसके कुछ रोशनी डाले तो बड़ी महरबानी होगी ठीक है, टैंक यू सो मँझ अभी यू से बात करते हैं ठीक है, ठीक है तैंक यू सो मँझ अच अच्छी कर वह हमार से परमाइव कोशनीक को अचे में पूदे फारयर में कोजसे कईादब का यू से वाबानाँ इसके पार आती है मौंौ मोवाभा इसके बाराना खाती है मौभा यू हम दूसरों से कोई मौॉओ करते हैं किसी सकु खरीद जर के लिए हाई करते हैं किसी की सर्विस इसे हम लेते हैं यह मामलात कहलाते हैं और इसके बाद जो चीजे यह तिसी के लिए सर्विस करता है जी तो यह चीजे मामलात कहलाती है इसके बाद जो चीज आती है यह चीजें भी किसी हद तक पढ़ाई जाती है और इनकी भी तरभियत होती है उसके बाद चौती चीज आत कितना civik sense है हमें कितना कुद् już happening कि लोग सी चीजें की-फॉराइज की तकी लोग dal अब वग्राइज की अब मैं शामिं वह संपां नहीं हमें बच्छों को शुरू से त्रब्यत देनी चाहिए बच्चे हमारे साथ अगर गाड़ी में बैठे में उन्होंने जूस पिया और उसका जो डबा है वो बाहर उचल दिया इस तरह कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं और वो बाहर उचलने की सूरत में किसी की जान भी खत्रे में पढ़ सकती है कोई बाइक बाइक पर आ रहा था वो उससे टकराई जाए कुछ भी हो सकता है यह यह चीजें आती है मौशरत के हमें हमारी तर्जे मौशरत कैसी होनी चाहिए तर्जे मौशरत के अंदर हमारा रहन सहन उसका इस्टेंडर्ड ऑफ लीविंग नहीं कहलाता, बलकर उसके अंदर लोगों के साथ जो हमारा भी हेविएर है वो कैसा होना चाहिए हमारा way of thinking कैसा होना चाहिए यह चीज कहलाती है मौशरत और उसके बाद कहलाती है अखलाक जो सूफिया किया करते थे जो खानकाहे किया करती थी कि इनसान के अंदर जो बुरे अखलाक हैं उनकी जगा अच्छे अखलाक डवलप करना हसद की जगा इसार पैदा करना और बुख्स को दूर करना तकब्र की जगा आजज़ी लेकर आना और उसके तरीके कार बताएगे कि अगर किसी शखसे हसद हो गया या किसी से बुख्स हो गया तो उसका इलाज बताया, उसका इलाज बिल अजदात कहलाता है उस पर आते हैं, एक ब्रेक के बात चोटे से ब्रेक ही वियर्ज, बहाती चोटे से ब्रेक है आप लोग कही नहीं जाएगा, बड़ी इंपॉर्टन बात हो रही है जी हर इनसान को पता चलना चाहिए, इनफाक सारी माय जो देख रही है अगर बच्चे नहीं है घर पे तो उनको वो वापिस आए तो उनको जरूर सब कुछ बताएगा और अगर हैं तो फॉर्टन से बिठाद उनको टीवी के सामने, अभी वापिस आते हैं कहीं नहीं जाएगा